इस वीडियो में आज हम मेडिटेट करेंगे फर्गिवनेस के लिए खुद को और दूसरों को फर्गिव करने के लिए कोई भी हेट, ग्रज या रसेंटमेंट अगर हमने किसी भी इंसान के लिए मन में भरके रखा है तो उसको निकालने के लिए लेट गो करने के लिए खुद पर से ब्लेम, हर्ट और हेट के इमोशन्स का भार हटाने के लिए मन से, दिल से, माफ करने के लिए ये मेडिटेशन शुरू करने से पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि हम ये किसी और के लिए नहीं कर रहे हैं खुद के लिए कर रहे हैं नफरत, गुसा और ब्लेम के जो इमोशन है वो हमारे अंदर है खुद को उनसे आजाद करने के लिए कर रहे हैं हम पे कोई लोड नहीं है कि हमें अच्छा इंसान बनने के लिए माफ करना है सामने वाले को हम ये बस इसलिए कर रहे हैं कि बहुत समय से ये negative emotions हमने हमारे अंदर भरके रखे हैं जो हमारा ही नुकसान कर रहे हैं हमें जैसी life चाहिए वो बनाने से रोक रहे हैं हम ये हमारे लिए कर रहे हैं किसी चेर पे comfortably बैट जाएए हाथ और पैर क्रॉस किये बिना अपने हाथों को थाइस पे रखिए facing upwards और अपनी आखे बन कर दीजिए अब धीरे से एक गहरी लंबी सांस लो और मुझ से उसे पूरी तरह से बाहर निकाल दो एक और लंबी और गहरी सांस लो और फिर से उसे मुझ से पूरी तरह से बाहर निकाल दो एक और बार गहरी और लंबी सांस लो और फिर से उसे मुझ से पूरी तरह से बाहर निकाल दो अब इमाजिन करो कि आप एक नदी के किनारे खड़े हो आपके पास एक बहुत बड़ी बैग है बहुत भारी बहुत मुश्किल से उठा पा रहे हो आप उसे फिर भी उठा रहे हो इमाजिन करो आपने वो भारी बैग अपने शोल्डर्स पे रखी है उस बैग में बड़े बड़े पत्थर है यह पत्थर आपकी मेमरी है और इमोशन्स है जो आपने अपने पास इतने सालों से रख रखे हैं इस बैग में वो सारे emotions हैं नफरत के, hurt के, hate के, grudge के, resentment के जो आपने अपने पास रख रखे हैं इस बैग में वो सारे emotions हैं जो आपने feel किये हैं जब भी किसी इनसान ने आपके साथ कुछ भी बुरा किया है या hurt किया है या आपको धोका दिया है या आपकी expectations पूरी नहीं की है या आपने खुद अपने expectations पूरी नहीं की है और इस वज़े से आप खुद को या उन लोगों को माफ नहीं कर पाये हो अब तक नहीं कर पाए हो, अब तक hold करके रखा है, रोज hold करके रखते हो, day after day, year after year, वो bag भारी होता ही जा रहा है, वो सब emotions के पत्थर बन के आपके वो bag में पड़े हैं, आज वो time है, उन सब को release कर देने का, उन सब से free हो जाने का, today is the day to let go, आपने decide किया है कि आज मैं इन से आजाद हो जाऊंगा, इनके load से आजाद हो जाऊंगा, अब एक लंबी और गहरी सांस लो, और उसे नाक से ही बाहर निकाल दो, और अब याद करो उन सारे लोगों को, और उन सारे incidents को, जिसके लिए आपके मन में बहुत नफरत या गुस्सा है, याद करो कि ऐसा क्या हुआ था, उन्होंने ऐसा क्या किया था, जिससे आपके मन में इतनी नफरत भर गई है, कि मेरे कहते ही आपको वो इनसान और वो situation तुरंद याद आ गई, Remember Everything याद करो कि उनके साथ आपका क्या relation है, क्या वो आपके boss है, आपके life partner है, या parents है, याद करो उन्होंने ऐसा क्या कहा था, याद करो आप उनसे क्या expect करते थे जो उन्होंने पूरा नहीं किया याद करो आप खुद से क्यों इतनी नफरत करते हो क्या expectations का लोड खुद पे डाल के बैठे हो जो आपसे पूरी नहीं हो रही है याद करो वो reason, सारे वो reason जिनकी वज़े से आप अब तक ये सारे negative emotions फेल करते हो अब याद करो कि क्या उन्होंने सिर्फ बुरा किया है आपके साथ कभी कुछ अच्छा नहीं किया? क्या आपकी life में सिर्फ वो खराब situations है? कोई अच्छी नहीं है? याद करो उन लोगों ने जिनको आप माफ नहीं कर पा रहे हो, कितनी बार आपकी मदद की होगी शायद आपके सबसे तकलीफ के समय में सिर्फ वो ही थे आपके साथ शायद कभी ऐसा टाइम था जब वो आपकी स्ट्रेंथ थे, शायद वो अब नहीं कर पा रहे हैं शायद वो खुद किसी लोड में हैं, तकलीफ में हैं, अंदर से चाके भी नहीं कर पा रहे हैं याद करो आपने कितने अच्छे मॉमेंट्स भी स्पेंड किये हैं उनके साथ सारे वो मॉमेंट्स याद करो और उस टाइम पर जो भी ब्यूटिफुल इमोशन्स फील किये थे, उनको फील करने की कोशिश करो याद करो कि आप खुद कितना कर रहे हो इस लाइफ में, कितनी रिस्पॉंसिबिलिटीज फुल्फिल कर रहे हो बिना कंप्लेन के सब हैंडल कर रहे हो, सब निभा रहे हो शायद आपकी जगह कोई और होता तो इतना भी नहीं कर पाता प्राउड फील करो खुद के लिए अब अपने मन में मेरे साथ रिपीट करो कि जो हर्ट होना था, वो अलरेडी हो चुका है वो पास्ट में है, अब उसे रोज अपने मन में नहीं जीना है आज लास्ट डे है, मैं खुद को माफ करता हूँ मैं सबको माफ करता हूँ I forgive myself, I forgive everyone, I let all the negative emotions go अब एक गहरी सांस लो और वो जो बैग है आपके शोल्डर्स पे उसको पूरा का पूरा सामने नदी में खाली कर दो एक-एक करके उसमें से सारे पत्थर निकालो और जितने भी खराब moments की वज़े से वो पत्थर रखे थे अपने पास negative emotions के hurt के उनको consciously, full intention के साथ पानी में फैक दो release कर दो, release completely वो बैग अब एक दम खाली है you have let go of all the negative emotions you are free, completely free you have only love for yourself and others अब तीन बार slow और गहरी सांस लो breathe in, breathe out breathe in, breathe out breathe in, breathe out now slowly move your fingers take your time and open your eyes Pas अबम śòng comment नक्ष्स है